आप देख रहे हैं दखल न्यूज आटियाई से हुआ पड़ा खुलासा 2016 सितंबर से पहले देश में सर्जिकल स्ट्राइक की जानकारी नहीं किसान कर्ज बाफी को लेकर मद्यप्रदेश में घमासान, मुख्यमंत्री कमलनात और पुर्व मुख्यमंत्री शिवरास सिंग आमने सामने महराश्ट्री के मुख्यमंत्री देवेंद फण्विस ने कहा भाजपा मानती है हेमंद करकरे को शहीद बोपाल में दिगविजय सिंग की जीत के लिए हुआ अनुष्ठान साधू ने किया हट योग कहा दिगविजय जीतेंगे और चित्रिकूट में दो जुड़वा मासूमों का अपरहन कर हत्या करने वाले एक आरो पीने की जेल में खुद कशी नमस्कार मैं हूई शेफाली आप देख रहे हैं दखल दियूज अब ख़बरे विस्तार से कॉंग्रेस के मनमोहन सिंग सरकार के समय छे सर्जिकल स्ट्राइक के दावों के बीच आर्टी आई से ये खुलासा हुआ है इस साल 2016 से पहले कहीं भी सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम नहीं दिया गया आर्टी आई की तहत मांगी गई जानकारी का जवाब रक्षा मंतराले की ओर से दिया गया यूपीय सरकार में मनमोहन सिंग के प्रदानमंती रहती कितनी सर्जिकल स्ट्राइक हुई ये जानने के लिए RTI की जरीए जो जानकारी निकाली गई वो बहुत चौकाने वाली है जम्मू के रहने वाले RTI एक्टिविस्ट रोहिस चौधरी ने RTI के तहत रक्षा मंतराले से इस समन में जानकारी मांगी थी मंतराले ने जवाब देती हुए बताया है कि अभी तक सिर्फ एक सर्जिकल स्टाइक हुई है RTI में जानकारी में आगी गई थी कि सितंबर 2016 से पहले भी क्या कोई सर्जिकल स्टाइक हुई थी इसके जवाब में रक्षा मंतराले ने कहा कि इस तरह की किसी भी कारवाई का कोई पिछला रिकॉर्ड मंतराले में मौजूद नहीं है RTI की जवाब में ये भी काग्या है कि सितंबर 2016 की सर्जिकल स्टाइक में किसी भी तरह की कोई शती नहीं हुई थी दो दिन पहले भाजपा ने मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ के खिलाफ आरोप पत्र जारी किया था जिसमें किसानों की कर्ज माफी के मुद्धे पर कमलनाथ सरकार पर सवाल खड़े किये गए थी आज कॉंग्रेस ने उस पर पलडवार करते हुए पूर्वे मुख्यमंत्री शिवराज सिंग के खर पहुच कर किसानों की कर्जा माफी से जुड़े तमाम सबूत उन्हें सौपे लेकिन इस पर शिवराज सिंग ने एक प्रेस कॉंफरेंस करके दोबारा प्रदेश की कॉंग कर्जा माफ करेंगे वो कर्जा माफ करेंगे जबकि वादा सबका कर्जा माफ करने का था प्रदेश में अब तक किसानों का कर्जा माफ नहीं हुआ है किसानों के साथ प्रदेश सरकार ने धोगा किया है जब तक बैंकों को सरकार पैसा नहीं देगी कर्जा माफ नहीं होग लेकिन सरकार बनने के बाद कुल दो लाग तक के कर्ज माफी पर आकर कहानी रुख गई और बीजेपी को बैठे बिठाए एक मुद्दा मिल गया पूर्व मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान का कहना है राहुल गांधी ने दस दिन में कर्ज माफी का वादा किया था लेकिन अब कह रहे हैं कि ये कर्जा माफ करेंगे वो कर्जा माफ करेंगे वादा सब का कर्जा माफ करने खाता भाजपा सीधे साधे कर्जा माफी को जूटा करार दे रही है ऐसे में कॉंग्रेस ने इस पर पलटवार किया आज सुभा कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता सुरेश पच्चौरी के नित्रत्व में एक प्रतिनिधी मंदल किसानों की कर्जा माफी के सबूत लेकर सीधे शिवरा सिंग चोहान के बंगले पर पहुँच गये जिससे ये भी तस किसानों का नाम उनके मोबाइल नंबर जिस बैंक से लोन लिया था उसकी सारी जानकारी है इस मौके पर वरिष्ट कॉंग्रेस नेता सुरेश पचौरी ने भाजपा पर निशाना साधा और कहा कि किसानों की कर्जा माफी का मामला छुपा नहीं है सारी जानकारियां पाइंदर्ज हैं शिवरास सिंग चहान और भाजपा लोगों कर गुमरहा कर रहे हैं जूट परोस रही है इसी लिए हमने आज शिवरास सिंग को किसानों की कर्जा माफी से जुड़ी जानकारी दी है यह पिर्णी का नाम है यह उसके पिता का नाम है यह जिला है पैसील है यह संक्ral है यह सारे सारे लिए डिटेंस हैं यह सारी वास्वित जानकारी है और सबसे बड़ी बात ये है कि जो किसान कल्यान मंत्राला है उसकी पोर्टल पे ये सब है कोई चीज छिपी होई नहीं है अभी मैं प्रेस से बात PCC में करूँगा आपको सारे डिटेज मैं मोहिया करूँगा हमने उनकी जानकारी के लिए ये सारे के सारे 21 लाग किसानों का जो करदा माफ हुआ है वो जानकारी पूरी पिंटिट फार्म में दिये और उनसे का है इसकी शुरुआत आपके काउं जयत से हुई है आपके परिवार से हुई है तो कहा क्या जा रहा है आरोप पत्र में एक भी किसां का करदा माफ नहीं हुआ भाजपा यही ते रही है तो जयत से शुरुआत करें अपने परिवार से शुरुआत करें हर जिले से देखें कि वो क इसके बाद बारी शिवरास सिंग की थी पूर्व मुखमंतरी शिवरास सिंग चोहान ने मुखमंतरी कमलनात पर निशाना साधते हुए कहा कि केवल सूची बढ़ा देने से करजा माफ नहीं हो सकता है प्रदेश के किसानों पर कुल 48,000 करोड का करजा था उसके एवज में प्रदेश सरकार ने बजट में केवल 5 करोड का प्रावधान रखा और उसमें से भी सिर्फ तेरा सो करोड रुपए इसके लिए दिये गए तो कैसे सारे किसानों का करजा माफ हो गया उन्होंने कहा कि मुखबंतरी कमलनात ने मुझे केवल क्रिशी विभाग की किसानों के लिस्ट भिजवाई है आप बैंकों की सूची दीजिए करज माफ तो बैंक करेंगे केवल माहौल बिगाडने और किसानों को ब्रमित करने से कुछ नहीं होगा किसानों के साथ धोका हुआ है जब तक बैंकों को सरकार पैसा नहीं देगी करज माफ नहीं होगा शिवराज सिंग चोहान ने सरकार पर किसानों से बादा खिलाफी का आरोप लगाते हुए कहा कि आज किसानों को अपना करज चुकाने के नोटिस मिल रहे हैं सरकार से पर मुख्भमंत्री जी से यह आकरे हैं कि मुझे संतुस्ट करने ते बजाएं, बैंकों को परिशा जमा करें, पर सही अरसों में करज माफी करें, और नहीं तो माज़ी मुख्भमंत्री जी यह अगल मगल में बैटे हुए लोग जो केवल रोजी पिच्छटेस करते हैं गद्य महाराज की जहो चारोत रपस आपकी जैकार के नारे लग रहे हैं करज माफी से किसान बड़ा प्रसंद है तेज तारीक के दिन जब रिजा टाएंगे तब पता चलेगा कि पहों के नीचे किसानों से सीधे बात करें किस तरह के पेंडराय भेजने का कोई फाइदा नहीं है और इसलिए मैं फिर अपनी बात पर जिर्ड हूं राहुल गांधी ने ये कहा कि दस दिन के अंदर सबका करज माफ कर देंगे करज माफ नहीं हुआ है करज माफी के नाम पर किबज जुन कई किसान जिनके पास करज बहुत था एक हजार दो हजार तीमहजार कि करज माफी के प्रमाण पत्रों को दे रहे और जो दे रहे उसका भी साभी बैंकों में डाला नहीं है बते लाकों लाकों किसान खगा गया है चला गया है परेसान है आपने करज माफी की बात कहके सारे शिवराज सिंग ने राहुल गांधी को आड़े हातों लेते हुए कहा कि कौंग्रिस अध्यक्ष ने प्रदेश के किसानों के साथ बड़ा धोका दिया है उन्होंने दस दिन में करजा माफ करने का वाइदा किया था लेकिन अब बहाने बना रहे हैं राहुल गांधी ने सीधे सीधे कहा था कि किसानों का करजा माफ करेंगे अब क्या हुआ तेरा वादा क्या इरादा शिवराज सिंग ने प्रदेश सरकार के सबूत पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि मेरा सरकार से आग रहे है कि मुझे संतुष्ट करने के बजाए किसानों का कर्जा माफ करें 23 माई को रिजल्ट आएंगे तो पता चल जाएगा कि कैसे पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई इसके बाद श्याम होते होते खुद कमलनाथ इस मामले पर सफाई देने के लिए सामने आ गए और शिवराज सिंग पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि शिवराज सिंग चोहान जूट बोल रहे हैं कर्ज माफी की असल हकीकत सामने लाने के लिए सामने आया हूं मैं देर से बोलता हूं कम बोलता हूं लेकिन जूट नहीं बोलता हूं कमलनाथ ने कहा ये लिस्ट शुपी हुई नहीं है क्रशी विभा के पोर्टल पर है शायद शिवराजी पोर्टल खोलना नहीं जानते इसलिए हमने जिलेवार उन्हें ये लिस्ट सौपी ये वो लिस्ट है जिनका करजा माफ हो चुका है कि जो 29 लाग के माफ हुए इन सब के खाते में कभी माफ होता है जब बैंक के खाते में पैसा चला जाए दो प्रकार के बैंक थे दो प्रकार के बैंक थे और अमारे शेडियूल बैंक आपको जो बात अरी तक मैंने नहीं बढ़ाए तो आज बात बढ़ाना चाहता है जो शेडियूल नहीं से हमने उन्हें का मैंने उन्हें कहीं महीने पहले चर्चा करी कि आप उद्योग पजियों का करजा माफ करते हो आप उद्योग पजियों का करजा माफ करते हो चारिज प्रचिशन आप माफ करते हो आपके यह सब ग्रामेट बैंक हैं अगर आप उद्योग पजियों का करते हो तो आप कितना करजा माफ करेंगे इन किसानों का और अगर आप करजा नहीं माफ करेंगे आप खाली उद्यो महाराष्ट्र के मुख्मंत्री देवेंद्र फरन्विस ने इन दौर में कहा कि हेमन करकरे को भाजपा शहीद मानती है और प्रग्या ठाकूर को उन पर कोई भी बयान नहीं देना था ठाकूर ने अपनी गरती मानकर बयान बापस ले लिया है माराथी वोटरों के सवाल पर फरन्विस ने कहा कि इस बार के चुनाव जातपाद धर्म के आधार पर नहीं हो रहे है मोदी के विकास को जनता देख रही है लोग सभाध्यक्ष सुमित्रा महाजन के बारे में महाराश्ट्र के मुख्यमंत्री ने कहा कि ताई भाजपा का गौरव है और उन्ही के आशिर्वास से इन दौर में भाजपा की जीत होगी माराथी समाज के कारिक्रम में शामिल होने इन दौर आए देवेंद फंडविस ने कहा कि गरीबी हटाने की बार देश में पिछले 50 सालों से की जा रही है लेकिन गरीबों के हित में काम मोधी सरकार ने किया इन दौर में माराथी मतदाताओं के सवाल पर उन्होंने कहा कि देश में जात पात के नाम पर नहीं बलकि मोधी और विकास के नाम पर चुनाव लड़ा जा रहा है इन दौर से लगतार आट बार भाजपा सांसद रही सुमित्रा महाजं के नेतरप में भाजपा की जीत होने की बात फर्णविश ने कही अज हम मध्यप्रदेश का भी अगर चित्र देखे तो 15 सालों तक एक सरकार जिसने मध्यप्रदेश का चित्र बगला है इस मध्यप्रदेश की जशा और लिशा दोरों बुझण लेका ताम किया है मनि सुराशिग की ये रेजी取 में जसप्रका से हाथ कारिव हुआ मध्यप्रदेश जीको उस सालों पहले विवानों दाज में गिरा जाता था अजर्देश के प्रमिक्रिस में आया लेकिन जो वादे करने पाउरेश की सरकार कमलनाजी की सरकार मत्रदेश में आई थी उसने लोगों का मोर्भम कर दिया, कोई भी वादा को नहीं किया चाहां वितामरों के प्रती कर्जवापी का वादा हो चाहां धिर्वर्जगारों को भठता देने की बात हो हर मोर्चे पर यह सरकार विपल है और सबसे बड़ी बात भाजपार कमलेश में अंतर क्या है तो यह पर जोड़ी जी के सरकारे इस पर पाट साल में कोई दाज नहीं लगा, कोई आरोप नहीं लगा कोई भी इसके ओपर रष्टाचार की बात ने कर पाया और यहां मुश्किल से कुछ दिल सरकार वरतर हुए है और जिस परतार के घपले घोटाले यह सामने आने है मुझे विश्वा से मज़ब रेकि में लोगों ने उस समय भी इदाज नबाने की कुल पूरा ब्रैंडेश को दिया ने उलेखने है कि मुंबई आतंकी हमले में शहीद हुए हेमन करकरे को लेकर भाजपा की भुपाल से प्रत्याशी साधवी प्रग्या ठाकुर ने विवादित ब्यान दिया है इस मामले में फण्विस ने कहा कि भाति जन्ता पार्टी हेमन करकरे को शहीद मानती है प्रग्या ठाकुर को करकरे पर ऐसा बयान नहीं देना चाहिए था हाला कि वेह प्रग्या ठाकुर का ने जी बयान था और बाद में उन्होंने इसके लिए माफी भी मांगी थी करकरे जी का सवाल है कि उन्हों महाराख्य ने भाति जन्ता पार्टी कुले देश में करकरे जी को शहीद मानती है करकरे जी ने जेई के लिए असकी जाहती है और जिसके में साग्मी जी ने ये बयान दिया महाराश्टर के मुख्यमंत्री बोले कि आज समूचा विश्व हमारे साथ खड़ा है पहले पडोसी देश भी साथ नहीं थे पाकिस्तान को छोड़ कर सभी इसलामिक देश हमारे साथ है ये सब मोदी जी की वज़ह से मुम्किन हुआ है और एक मजबूत शक्तिशानी राष्टर की छवी पूरे विश्व में बनी है कम्पीटर बाबा ने संतों के साथ दिगविजे सिंग की जीत के लिए भोपाल में हवन और हट योग किया बड़ी संख्या में मौजूद साथू संतों ने न्यू सेफिया कॉलेज ग्राउंड में धुनी रमाई इस मौके पर दिगविजे सिंग पत्नी अमरिता सिंग के साथ मौजूद रहे जहां एक तरफ कम्पीटर बाबा ने इसे दिगविजे की जीत के लिए बताया वही कुछ सादू संतों का कहना है कि यह सनातन धर्म की रक्षा के ले किया गया है भूपाल से लोग सभा प्रत्याशे दिगविजे सिंग के समर्थन में कम्पीटर बाबा ने हट योग और हवन किया कम्पीटर बाबा ने बीजे पी पर निशाना साधा और कहा मोधी सरकार ने राम मंदिर बनाने की बात कही थी लेकिन मंदिर नहीं बना, कम्पीटर बाबा ने साध्वी को आड़े हातों लेते हुए कहा कि साध्वी ने शहीद हे मंद करकरे परापाती जनक टिपडी की है, जो सही बात नहीं है, हजारों की संख्या में मौजूद साधू संतों ने सेफिया ग्राउंड पर धुनी रमाई यह तप-तपश्या हटियो खर्या जाता है, जब कोई चीए हम लोग को मनवाना होता है इस वर से, तो हम लोग हटियो करते हैं, इस वर से प्राथना करते हैं, और आपने अपने तरीके से कोई भजन, पूजन, कोल, खपर्त, से में रखके, आग लगा के और खाड़ा खेल क करके तपतप चाकी आते हैं इस्वार से कहते हैं घर्म से चलने वाले व्रक्तियों को जैसे इस समय हमारे नर्मिदा की प्रतियास्था रखते हैं ऐसे संटों के ऐसे दिख्वजशी को जिदाने के लिए पुरा संत समाज यहां अनुष्ठान कर रहा है संत बोलें तो साथी भी संत है तो देखेगा जो ढ聲 को पमेंको करें आफी को आफाप अपर दख़ुआ हो आत्त्र को सता है वेचे लिए संत हो बीजेपी शनातन धर्म को के जिस धंक से अधर्म का काम करते हैं, धर्म इसे नहीं चलते हैं, बीजेपी केबल दिखावा करती धर्म का पर कूट-कूट के अधर्म भरा हुआ है बीजेपी में, चाहे वो केंद्रम हो, चाहे राजिम हो, हर जगा बीजेपी का यही काम है, लो करेंगे अभी पहले जिसमें देश को चलाने के लिए शम्मधान की रक्षा करने के लिए जिसको हम सबसे पहले उसका निर्णा तो कलने और सबका कहना है कि राम राम ही अपकी बार और बदल के रख दो चोकी दाम तो यह थे हमारे साथ कंप्यूटर बाव मद्वेश की राज जहां एक तरफ कंप्यूटर बावा ने कारिकरम को दिगविजे सिंग की जीत के लिए बताया वहीं सादू संतो का कहना है कि यह कारिकरम हट साल सनातन धर्म की रक्षा के लिए आयजित किया जाता है हिंदू धर्म की रक्षा के लिए किया जाता है संतो की माने तो हट वें साधुसान जिन्हों ने हट योग किया है आई हम उसे बात करते हैं वो क्या चाहते हैं बाबा क्या चाहते हैं आप हम तो बस केवल यहीं चाहते हैं कि हमारा सनातन बना रहे और साधना यग्यहवन तपश्याओं में हमको कर्म करने के लिए हम लोगों को रहने के लिए हम और सनातन के प्रती आस्ता रखने वालों की बड़ोत्री होती है। बोला जा रहा है कि ये साधु संत ने जो इकत्रत हुए यहां पर इन्होंने दिग्विजे सिंग के पच्छ में ये सब हट योग किया है। क्या ये सच है। देखिए हम लोग तो अपनी योग साधना के लिए चार महीने की ये नित्त करते हैं। और यह यहां करें या किर कहीं भी रहें हमको चार महीने इस समय नित्त करनी हैं। इसमें हमें किसी से भी श्रे नहीं और किसी का भी बिले नहीं। है कर्म हमारा सनातन का है जो हमारा चातुरमास चलता है ति विजए सिंग में एक साधु लड़ा रही जानता नहीं कि शाधुना में जवाब दूँ यह जो पूरा योग किया जा रहा है, वो साधू और सनातन के लिए किया जा रहा है। समय ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे, आप देखते रहे हैं दाखल न्यूज आप देख रहे हैं दाखल न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, अपने बेबाद बयानों और अंदास को लेकर अक्सर चर्चा में रहने वाली अक्ट्रेस स्वरा भासकर, फिर सुर्खियों में उन्होंने भोपाल से बीजेपी की लोग सभा प्रत्याशी साधवी प्रग्या को लेकर बड़ा बयान दिया स्वरा का कहना है कि आतंगवादी गतिविधियों की आरूपी साधवी प्रग्या ठाकुर की उमीदवारी निंदनिया है दिग्विजय सिंग बहतर उमीदवार है किसानों पर गोली चलाना गलत है वो अनिदाता है मुझे ढोंगी लोगों से डर नहीं लगता ये हिंदू धर्म और आस्था के साथ खिलवाड है प्रग्या आतंगवाद की आरूपी है प्रग्या ठाकुर की उमीदवारी निंदनिया है प्रग्या ठाकुर अगर अपने आपको हिंदू मान रही है और वो आतंगवाद की आरूपी है तो हाँ फिर वो एक हिंदू आतंगवाद आरूपी है आइसिस जो है वो मुस्लिम आतंगवाद आरूपी है या उनके खिलाब को खेर काफी दूप है स्वरा ने कहा अक्षे कुमार ने पीएम मोदी का इंटर्वी लिया इससे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन पिछले 5 साल में लोगों के बोलने की आजादी खत्म हुई है पिछले 5 साल में देश की आजादी खत्म हुई है किसानों का नेतरत्व संसद में उठाना चाहिए उन्होंने कहा मैं हेमा मालनी और सनी द्वेल का प्रचार नहीं करूँगी वही उन्होंने कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों की तारीफ करते हुए कहा कि लोगसवा चुनाओं के लिए कॉंग्रेस का घोशना पत्र प्रिशंसनिय है जो भी नेता समविधान में विश्वास रखते हैं वे पीम बनने के लायक है मदिपृदेश के जनसंपर्ग मंत्री पीसी शर्मा ने कहा पत्रकारों का 5 प्रतिशत ब्याज सरकार देगी पीसी शर्मा ने जनसंपर विभाग, विधी विधाई, धर्मस विमानन और साइंस एंड टेक्नलोजी विभाग के कामों का ब्यारा दिया उन्होंने बताया मेरे मंत्री बनने के बाद 114 पत्रकारों को आर्थिक साहिता दी गई महिला पत्रकारों की कमेटी से उन्हें होने वली परिशानियों के सुझाव लिए गए उन्होंने कहा कि पत्रकार और वकीलों की सुरक्षा कानून को विभाग जल्द लागू करेगा चुनाव के नतीजे आने के एक महाबाद पत्रकार सुरक्षा अधिनेम लागू हो जाएगा साठ वर्ष की आयू से ज्यादा के अधिमाने पत्रकारों को दस हजार रुपे की पेंशन दी जाएगी उन्होंने कहा भाजपाश शाशन में जो फरजी पत्रकारों ने अधिमानने ताकार्ड बनाए हैं उनकी जाच की जाएगी नहां का जो बिदायक है, तो कि उस समय लाव बें एक अप्रिया शुन की थी कि मंदिरों के लिए पैसे जिये रहते हैं, वाकी जिये मन दूसरे एक सरे उतका होगी हैं, लेकिन तो हम लोगते प्रवजायक नहां थे हैं, क्या पहले नए इपिए लिए तो बिदायक के बार द इस समय होगी है, उसके साथ सती है मुझारी कुका इक लाव है, तो को बिदायक है, यह पिदायक है, वो प्रूम देशावा ने कहां 25 लाग तक के आवास रिनका 5 प्रतिशत बियाज जंसम पर विभाग देगा, मकान अवंटन में पत्रकारों को आवास शाष्किये सिव को जितने ही शुल्क पर दिया जाएगा अब पत्रकार के साथ अन्होनी होने पर 15 लाख उसके परिवार को दिये जाएगे उन्होंने बताया बाल अपराधों के तुरित सुनवाई फास्ट चेक आदालत में होगी न्याले में शुल्क भी ऑनलाइन जमा होगा चित्रकूट में दो जुडवा मासूमों का अपरहन कर हत्या करने वाले आरोपियों में से एक ने सतना सेंटरल जेल में फासी लगा कर आपनों हत्या कर ली हैं इस हाई प्रोफल मामले में पुलिस ने छे आरोपियों को पकड़ा था बता दे चित्रकूट के तेल कारोबारी ब्रजेश रावत के जुड़वा बेटे प्रियांश और श्रियांश का गत बाराफरवरी को अपरण कर लिया गया था बाद में 20 लाग की फिरौती लेने के बाद भी बंदमाशों ने दोनों मासूमों के निर्मम हत्या कर लाश नदी में फेख दे थी तो जड़वा मासूम का अपरण कर हत्या करने वाली आरोपियों में से एक ने सतना सेंटर जेल में फांसी लगा ली पुलिस ने इस मामले में 6 आरोपियों को पकड़ा था इन में से एक आरोपी राम के शियादाव ने सतना सेंटर जेल में फांसी लगाई है इस घटना के बाद जेल में हड़कम मच गया 6-5 आरोपी अभी जेल में है फिलाल जेल परशासन की और से इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी जारी है कि ये घटना कैसे हुई जेल परशासन इस मामले में नया एक जांच करवा रहा है चित्रकूट में आईजी रिवा चंचल शेखर ने बताया कि पूरे घटना करम के खुलासे के लिए परशाद में ये वीडियो काफी चर्चाओं में रहा था और इसी से पुलिस को लीड मिली थी घटना में लकी उर्फ आलोक सिंग तोमर, शिक्षक रामकेश ज्यादव, उसके मामा पिंटू और पिंटा और विकरम जी सिंग नामक आरोपी भी वारदात में शामिल रहे इनी में से एक रामकेश ने जेल में फांसी लगाकर आत्मत्या की है पुलिस आत्मत्या की इस घटना को लेकर कुछ भी बोलने से बच रही है चुनाओ में धन बल के उपियोग को रोकने के लिए इन दौर पुलिस लागातार कारवाही कर रही है इसी तार्तम में इन दौर की MIG थाना पुलिस ने एक वेपारी से करीब 86 लाख रुपे बरामत किये हैं वेपारी इस रुपे के बारे में ठीक से कोई जानकारी नहीं दे पा रहा है इन दौर के राओ SDM के दौरा थाना MIG को सुचना दी गई थी कि उनके थाना छेत्र में एक बड़ी राशी का ट्रांसपोर्ट होना है इसी सुचना के अधार पर पुलिस ने चेकिंग पॉइंट लगाया और चेकिंग के दुरान एक कार की तलाशी ली तो उसमें से नोटों की गड्या मिली इस कार में रखे लगभग 86 लाख रुपे पुलिस ने बरामत किये यह राशी एक सोना व्यापारी निखिल सोनी की बताई जा रही है जिसे लेकर सेल्समेन वेंकटेश लड़ा कार में ले जा रहे थे वेंकटेश लड़ा से पूष्ठाश की जा रही है वे इस रखम का हिसाब नहीं दे पाया है पुलिस ने आयकर विभाग को भी इसकी जानकारी दे दी है समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हासिर होंगे आप देखते रहिए दाखा लिए आप देख रहे है दखल न्यूज आप देख रहे है दखल न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वागात एक महिला की हत्या के आरोप में पुलिस ने उसकी बेटी और उसके साथी को गरफतार किया है शराब के नशे में मा बेटी का जगड़ा हुआ और आवेश में बेटी ने मा की पीट पीट कर जान ले ली गटना जबलपूर के पानागर की है एक माई को पनागर में हुई 55 साल की महिला सुखमंती बाई की हत्या की कुद्थी पुलिस ने सुलजा ली है पनागर पुलिस ने महिला के हत्या के आरोप में उसकी सगी बेटी सहित दो लोगों को ग्रफतार किया है हत्या की वज़ा शरापीने को लेकर हुआ विवाद बताया जा रहा है गटना एक माई की है जब पनागर में लगे एक खेत में महिला का शब मिलने की पुलिस को सूचना मिली जानकारी लेने पर महिला की शिनाथ 55 साल की सुखमंती बाई के रूपे हुई पुलिस ने म्रतिका के विशे में जब उसकी बेटी शांबती से पूश्टाश की तो उसने बताया कि घटना वाले दिन दोनों ने साथ में बैठ कर शराप पी थी और बाद में वो खाना बनाने चली गई जबकि उसकी माँ वही लेटी रही कुछ देर बाद जब वो अपनी माँ के पास पहुची तो वह म्रत हो चुकी थी पुलिस को शामबाई की बातों परशक हुआ जिसके बाद उसने मृत्यक की बेटी पर फोकस किया एक मही को पनागर शेत्र में सुकमंती पनिका की लाश खेत की मेड़ पर मिली थी जिसमें प्रतन दिश्टया हत्या खशक होने से पनागर पुलिस, प्राइम रांच और एडिशनल स्पी सिटी द्वारा उसमें दिविचना प्रारम करी गई है पुरी जांच परताल पर ये पाया गया है कि उस दिन सुकमंती पनिका ने अपनी बेटी के साथ मही पे स्पाट पर शरापी और उसके बाद हुए जहड़े के बाद उसकी बेटी और पास के एक खेत के रक्ती ताला चन ने दोनों ने मिलकर उसकी मार्पीट करी जिस पुर्टार के लिया गया है और उनको आगे की जो तरवईयों की जा रही है पुलिस ने मृतिका की बेटी से कड़ाई से पूश्टाच की तब उसने बताया कि खेत के ही चौकिदार ताराचन के साथ मिलकर उसने अपनी मा की हत्या की घटना को लेकर शाम बाई ने पनागर पुलिस और क्राइम ब्रांच को बताया कि घटना वाले दिन शराप पीने के बाद उसका अपनी मा से विवाद हो गया था उसी विवाद के समय ताराचन भी वहाँ पहुँच गया और दोनों ने डंडे से पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी और शफ को खेत की किनारे फैक द पुलिस इस बात को इस पश्ट नहीं कर पाई है कि शामवती और ताना चंद के बीच क्या ऐसा रिष्टा था कि महिला ने एक बार कहने पर ही उसने सुखमंती बाई की हत्या करने के लिए अपनी हामी भर दी सड़क पर जूलते तारों ने दो लोगों की जान ले ली पानी का टेंकर सड़क की तराई करने जा रहा था तब ही जूलते हुए तार टेंकर के धककन से जा टकराया टेंकर में करेंट फैलने से ड्राइवर और उसके हलपर की तुरंधी मौथ हो गई टेंकर का ड्राइवर और हलपर ग्राम इटावा से नंदिया खेड़ा तक बनने वाली सीसी सड़क पर टेंकर से तराई करते थे गोटेक कंस्ट्रेक्शन कंपनी इस सड़क का निर्मान कर रही है तराई के दौरान बिजली के जूलते तारों से टेंकर का धककन टकरा गया और हाथसा हो गया इन तारों के ठीक करने के लिए कई बार बिजली विभाग से शिकायत की जा चुकी है बताया जाता है कि गोटेक कंस्ट्रेक्शन कंपनी में ड्राईवर और हेलपर का काम करने वाले पूनम सिंग और सुरेश निर्मानादीन इटावा के नदिया खेड़ा तक सीसी सड़क पर टेंकर से सचाही कर रहे थे तब ही टेंकर का खुला धकन 11 केवी से टकरा गया देखते ही देखते ड्राईवर और हेलपर करन की चपेट में आ गया उइन्हें ततकाल समुदाय स्वास्तकेंद्र ले जाए गया जहां डॉक्टर ने उन्हें इमरत गोशित कर दिया ऐसे में बिजली विभाग अपनी गलती स्विकार करने से इनकार कर रहा है बिजली विभाग रेटी के जुनियर इंजिनियर M.D.O.E.K का कहना है कि ताल जितनी उचाई पर होना चाहिए उतनी उचाई पर ही है लेकिन CC रोड उची होने से और ट्रक की उचाई भी ज्याद माई को वोट डाले जाएंगे इस बार भी इस सीट से कांग्रिस ने जोती रादेते सिंधिया को चुनावी मैदान में उता रहा है चुनाव परचार के भी जोती रादेते सिंधिया बच्चों के साथ कैरम खेलते नजर आए जोती रादे सिंधिया जहां एक तरफ पश्यमी उत्तर परदेश में पार्टी की चुनाव अभ्यान की कमाल समाल रहे हैं वहीं दूसरी तरफ खुद के लिए चुनाव परचार कर रहे हैं ऐसे में वेस्टर कारकरम के बीच भी सिंधिया ने वक्त निकाल कर अपनी थाकान मि उपने के बाद सिंधिया जन्सम पर के लिए निकल गए सिंधिया ने कहा कि गुना जो मेरा परिवार है वहां छोटे बच्चों के साथ केरम खेलने का लुट फटाया लक्ष के परती सचेत इन बच्चों को देखकर ये विश्वास हो गया कि छेतर का भविश्य योग गहा यूपी में वेस्ट होने के बाद इस बार सिंधिया का चुनाव परचार की कमान उनकी पत्नी प्रदशनी राजे समाल रही है वह इलाके में लगातार घूम के सिंधिया का परचार कर रही है कोई पुरारे मंदिर मज्जीत को लिए भूम रहे हैं बता रहे हूं यह थी पुरा तो विवाग में काम कर रहे हैं सारे पॉलिटिशन इस समय कोई कुदाली भावडा ले लेके निकल गए यह सब चल लिया है और मैं बता रहा हूं इतनी गहरा है में मज्जा हो कि लोट के पुरे गिंडात इसी में लगे हूं है इतने को रोजगार दे रहे है रहे हैं यह सथोड़ी है और एक देख लो नारी शक्ती वाली खावर है बता रहे हूं चार मेला होने गुज्डात की पुलिस वाली होने जाके है ना खूक और अपरादी को जंगल दे पकड़ के लिए चार मेला किती सब्सक्त हो नहीं है इतने वादुरी के काम कर रहे हैं इस दिल फक्र से बड़ा हो जाता है अमारा तो यह असा नहीं है यह जिए ख़बर देख लो यह यह जो ऑस्पिटल है वां पे फरी डॉक्टर पाए गए एक देर महीने फरी डॉक्टर बने बेटे थे इसलिए वाला रोजगार देना शुरू कर दो बता रहे हैं इस तरह के रोजगार पंपेंगे और एक देख लो यह जो तूफान वगएरा आया उस पर बातचीत करना चारे थे कुछ हमें जनता के बले के लिए तो बात करो यह अपने इगो को यह एक करब रखो जनता का बल करो वेदे भी चुनाव चल लिए जनता के बात तो जहां नहीं है आपको है और यह फैनी तूफान जो आया है यह फैनी जो कोई फैनी कह रहा है उसको फैनी कह रहा है इस पर यूएन ने बड़ी तारी पी है उडीसा जरकार की इनका जो मैनेजमेंट बहुत अच्छा हो ग आप देख रहे है दखल न्यूज